Hi, this is Priyanka, you are watching it's simple. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SPEECH WRITING के बारे में। सबसे पहली चीज़ तो ये, सैल्यूटेशन और ग्रीटिंग्स देना ज़रूरी है। अगर नहीं भी देते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस टीचर मार्क्स काटेंगे। दूसरी चीज़, डिस्क्लोजर ऑफ टॉपिक। तुम ऐसा नहीं कर सकते तुम SPEECH सुना रहे हो और सीधा तुम शुरू कर दो कि हम स्पेस में थे और स्पेस में ये कहानी होने लगी। नहीं, पहले तुम टॉपिक का नाम बताओगे कि हम यहाँ पे बात किस बारे में कर रहे हैं। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ऐसी चीज़ों के बारे में जो हमारे से आउट ऑफ रीच हैं, और क्योंकि हम एक एस्ट्रोनॉट नहीं है इसलिए हम वहाँ पे नहीं जा सकते, फिर भी हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं एज इफ हमें बहुत ज़्यादा नॉलेज हो। इतना लंबा टॉपिक नहीं होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। द अननोन या फिर space, as simple it is, right. Narration of facts होना चाहिए, एकदम एक्यूरेट फैक्ट्स बताने चाहिए तुम्हें अपनी SPEECH में। अगर तुम नहीं भी बताओगे, अगर थोड़े बहुत साल गलत भी हो गए, 1983 को 1982 कर दिया, तो भी टीचर ने बहुत ज़्यादा लर्न नहीं किया हुआ होगा। बट स्टिल कुछ टीचर्स होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है, अगर उनके हाथ में तुम्हारा पेपर आया तो मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। तो डेट्स और एग्जाम्पल्स भी दे देना साथ ही साथ। सेंसिबल डेविएशन होनी चाहिए, सेंसिबली बात करनी है तुम्हें टॉपिक के बारे में। यहाँ पे जोकर की मूवी नहीं चल रही है कि तुम कुछ भी बोलोगे और उससे एक सेंस बन जाएगा और लोग उसे लाइक करने लग जाएंगे, राइट। और आखिरी चीज़, कंक्लूजन होना चाहिए एंड में, in an innovative and imaginative way, क्योंकि यही चीज़ है जो तुम्हारे स्कूल वाले चाहते हैं तुमसे, इनोवेशन और इमेजिनेशन। तुम साइंटिस्ट बन जाओ, बेसिकली वो यही चाहते हैं। बट स्टिल, हालांकि यहाँ पे इनोवेशन और इमेजिनेशन भी लिखा है, पर यहाँ पे इसमें फिर भी अनरियलिस्टिक चीज़ें नहीं हो सकती, जैसे कि कुत्ता और बिल्ली हवा में उड़ रहे हैं, क्योंकि ये टॉपिक जो है जिस बारे में तुम SPEECH दे रहे हो वो सेंसिबल होने वाला है, तो रियलिस्टिक भी रखना, ज़्यादा इमेजिनेटिव मत करना, क्योंकि स्कूल वालों की बातें खुद उन्हीं की बातों के साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रही होती हैं, इसलिए अपना दिमाग कॉमन सेंस यूज़ करके ही पेपर में SPEECH WRITING लिखना, ठीक है।